हेलो, मैं हूं मनीषा और आज मैं हाजिर हूं एक बिल्कुल नई सी डिश लेकर, और वो है हमारे Bengal की आन बान और शान। जी हाँ, जब बारिश होती है तो आप क्या खाते हैं? पकौड़े, चाय या और भी कुछ। लेकिन हमारे यहाँ जब Bengal में बारिश होती है ना, तो पहले के ज़माने में ना यहाँ के लोग सीधा भागते थे नदियों की तरफ। क्या करने के लिए? ILISH माछ धरने के लिए, यानी ILISH माछ को पकड़ने के लिए। जी हाँ, सही समझें आप, वो है Hilsa मछली। यहाँ बहुत ही ज़्यादा फेमस है और बारिश के दिनों में यहाँ के लोग बाज़ार की तरफ भागते हैं ILISH माछ खरीदने के लिए, चाहे वो जितनी भी महंगी हो जाए। यहाँ तक कि 2000 रुपये किलो इसका दाम होता है, फिर भी बिल्कुल खाना ही खाना है। और बस Hilsa मछली के बारे में थोड़ा सा और एक बात बता दूँ कि ये एक मछली ही है जो कि समुद्री मछली है, लेकिन बारिश के दिनों में ये गंगा नदी में आ जाती है ब्रीडिंग के लिए। जी हाँ, बिल्कुल। तो बांग्लादेश से आती है, इसलिए बांग्लादेश से आने वाली फ़िश बहुत ही ज़्यादा महंगी होती है और टेस्टी भी इसे यहाँ के लोग मानते हैं। तो चलिए, इतनी सारी कहानियाँ मैंने बताई, तो चलिए फटाफट से डिश भी बनाकर दिखाती हूँ। Welcome to Manisha's food and travel studio. तो चलिए हम बनाते हैं अभी Hilsa मछली। तो सबसे पहले जो मार्केट से हमने लाया उसे धोकर साफ़ कर लिया है और इसके मसल्स देखिए कितने क्लियरली दिखाई पड़ रहे हैं। ये निशानी है कि आपकी जो फ़िश है वो बिल्कुल फ्रेश है। तो सभी फ़िश के जो पीसेस हैं ये हमने साफ़ कर लिए हैं और ये है मेरा 600 ग्राम। और सबसे पहले मैं इसे मैरिनेट करूँगी। उसके लिए मैंने लिया है नमक। बहुत कम ही इसमें मसाले पड़ते हैं, इसलिए सबसे पहले हमें डाल देना है नमक बिल्कुल अच्छी तरह से, और उसमें डाल दें हल्दी। तो ये देखिए हल्दी थोड़ी सी थोड़ी सी जो इसकी रंग होती है ना वो थोड़ा सा पीला ज़्यादा होता है, तो इस वजह से थोड़ी सी मछली में हल्दी जो है थोड़ी सी ज़्यादा डाली जाती है। और उसके बाद ये मैंने एक पेस्ट बनाया है, यह है जिंजर गार्लिक और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है। बहुत सारे लोग इसमें हरी मिर्च डालते हैं, तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। वो भी हमें अच्छी तरह इसमें डालना है और इसे मिला देना है। और उसके बाद ये है हमारे Bengal की डेलिकेसी सरसों तेल। जी हाँ, सॉरिशे ऑयल जिसको कहते हैं हम लोग। और इसे अच्छी तरह से डाल दें। मैंने दो बड़े चम्मच डाला है, 600 ग्राम मछली है हमारी। और ये जो हमारा मैरिनेशन का मसाला तैयार हुआ है उसे हर एक मछली के पीसेस में अच्छी तरह से हाथों से इस तरह से रब करके हमें इसे मैरिनेट करने के लिए छोड़ना है, बस 15 से 20 मिनट, बिल्कुल 15 से 20 मिनट। ये देखिए हमने छोड़ दिया। अब चलिए करते हैं gravy की तैयारी। इसमें जो gravy बनेगी वो पीले सरसों की बनेगी, यही इसकी खासियत है। बहुत सारे लोग इसमें खसखस मिलाते हैं, नारियल मिलाते हैं, लेकिन उसका टेस्ट अलग होता है। और ये जो मैं बना रही हूँ ये प्योर सरसों की जो है वो gravy बनेगी। तो ये देखिए सारा सरसों मैंने 10 मिनट पहले इसे भिगो दिया था और उसके बाद मैं इसे डाल दे रही हूँ मिक्सी जार में और इसे फाइन पेस्ट हमें बना लेना है। तो ये लीजिए हमारी जो सरसों है वो पिसकर आ गई है, बहुत ही फाइन पेस्ट बना है। ये ध्यान रखना है कि पेस्ट बहुत ही फाइन बननी चाहिए, वरना इसके छिलके आते हैं ना वो अच्छे नहीं होते।
तो ये लीजिए, बहुत ही फाइन पेस्ट मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब मछलियों को फ्राई करना है और वो भी सरसों के तेल में। लेकिन तेल देखिए मैंने बिल्कुल कम डाला है, सिर्फ एक चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है, क्योंकि ILISH Mach की खासियत यही होती है कि वो ना तेल रिलीज़ भी करते हैं। ये थोड़ा सा फैटी होता है ये जो फ़िश है, तो तेल रिलीज़ होता है, इस वजह से हम इसमें बहुत ही कम तेल डालेंगे और इसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे ऊपर से। तो आप देखेंगे मेरे सारे फ़िश उसी एक चम्मच तेल में फ्राई हो जा रहे हैं। तो ये देखिए डालने के बाद पाँच मिनट के बाद इस तरह से अलट पलट कर हमें अच्छी तरह से दोनों साइड से फ्राई कर लेना है। ये देखिए अच्छी तरह से लाल होकर फ्राई हो रहे हैं हमारे। ये एक साइड हुआ, अब दूसरी तरफ से भी, ये देखिए दूसरी तरफ से भी फ्राई होना शुरू हो गया है, मछलियाँ लाल होनी शुरू हो गई हैं। तो देखिए मैं पलट कर दिखाती हूँ, ये लीजिए, ये दोनों तरफ से हमारी जो मछलियाँ हैं वो तैयार हो गई हैं। इससे ज़्यादा हमें इसे लाल नहीं करना। तो बस हो गया है, मैं इसे निकाल ले रही हूँ। ये फर्स्ट बैच हमारा हो गया है बिल्कुल तैयार। और ये जो बचा हुआ तेल है इसी में हम सेकंड बैच की जो हमारे पीसेस बचे हैं वो मैं डाल दे रही हूँ। तो ये लीजिए मैंने उसमें डाल दिया। और दूसरी तरफ मैं gravy की तैयारी कर लूँ। ये जो मैंने पेस्ट बनाया था उसे हमें पानी में घोल लेना है। पानी कितना लेना है, जैसे आपको gravy रखनी है, gravy बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होगी। तो मैंने लगभग एक ग्लास पानी में ये जो सारा मेरा सरसों का पेस्ट था मैंने उसे अच्छी तरह से घोल बना लिया है। इस तरह से देखिए बस ये तैयार है। और इस तरफ देखिए दूसरी तरफ हमारी जो फ़िश है, जो सेकंड बैच का मैंने पीस डाला था वो भी सारे हमारे तैयार हो गए हैं। इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। तो ये हमारे फ्राइड फ़िश हो गए हैं तैयार। और सिर्फ देखिए आप एक चम्मच तेल में हमारे सारी मछलियाँ फ्राई हो गई हैं, फिर भी तेल इसमें है। और ये जो हमारे मैरिनेट का मसाला प्लेट में बचा हुआ है ये मैं इसमें डाल दे रही हूँ। उसे हमें फेंकना नहीं है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है वो। और उसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। और इसमें gravy के अकॉर्डिंग हमें नमक डाल देना है और थोड़ी सी मैंने डाल दी है हल्दी। अब इसे भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे, यानी वो जो लहसुन और अदरक का जो कच्चापन होता है ना, बस वो निकल जाए। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे दो तीन मिनट तक भून लिया है। और इसी में ये जो मैंने सरसों का घोल तैयार किया है वो मैं डाल रही हूँ। और इसमें किसी तरह का कोई मसाला नहीं जाएगा, जैसे कि जो हम डालते हैं ज़्यादातर धनिया का पाउडर या ज़ीरे का पाउडर, गरम मसाला, ये सारे मसाले इसमें नहीं जाते हैं। बस मैंने दो चार इसमें हरी मिर्चें डाल दी हैं और इसे बॉयल आने के लिए ढककर छोड़ दिया है। और पाँच मिनट में देखिए ये बॉयल आकर हमारी gravy है तैयार।
ये देखिए इसमें अच्छा सा एक बॉयल आ गया है gravy में। अब मैं डाल दी हूँ इसमें ये हरी मिर्चें। आप चाहें तो इसे स्लिट कर सकते हैं, थोड़ा तीखा ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन इसकी जो, इसका जो टेस्ट होता है वो उतना तीखा नहीं होता, इसलिए मैंने स्लिट नहीं किया। और मिर्चों के साथ साथ हमें ये फ्राइड जो हमारे पीसेज हैं मछलियों के वो डाल देने हैं। तो ये मैंने सारा इसमें डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे मिला दिया है। और यहाँ पर कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, पानी अगर लगे तो आपको इसमें आप और इसी समय डाल सकते हैं, वरना एक बार gravy तैयार होने के बाद ऊपर से हमें पानी नहीं डालना है। तो ये लीजिए, मुझे लग रहा है कि ये वापस से जब इसमें उबाल आएगा उसके बाद भी बिल्कुल ठीक रहेगी। तो मैंने देख लिया, यहाँ पर मैंने नमक भी चेक कर लिया है, नमक भी बिल्कुल ठीक है। और मैंने इसे ढककर फिर से वापस बॉयल आने तक इसे मैं ढक दूँगी। तो ये लीजिए, वापस से अच्छी तरह से इसमें बॉयल आ गया है पाँच मिनट में और ये हमारी gravy है तैयार, क्योंकि वो जो पीसेज हैं मछलियों के वो तो ऑलरेडी कुक ही हैं। तो ये देखिए बिल्कुल इंटैक्ट है, ये टूटने ना पाए और ये नहीं टूट रही है, ये निशानी है कि आपकी जो मछली थी वो बिल्कुल फ्रेश। और ये देखिए मिर्चें भी डाली हैं हमने, ये देखिए मछलियाँ बिल्कुल इंटैक्ट हैं, बहुत ही अच्छी, बहुत ही ज़्यादा। अब इसे ज़्यादा छेड़खानी हमें नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा नहीं हिलाना है। और ये देखिए बिल्कुल तैयार, और यहाँ पे हमें गैस को बंद कर देना है। तो ये लीजिए मछली तैयार है, गैस हो गई है बंद। ये लीजिए, वाह वाह वाह, बहुत मज़ेदार, ओ हो हो। बस इसे स्टैंडिंग टाइम देना है दस मिनट का, और दस मिनट स्टैंडिंग टाइम के बाद ये समय है सर्व करने का। और इसका सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन है भात के साथ। जी हाँ, बॉइल्ड राइस जिसे हम भात कहते हैं, भात माछ, भाते साथे माछ आर की लागवे बोलून। बस ये देखिए थोड़ा सा सैलेड और ये हरी मिर्चें, हरी मिर्चों के बिना ILISH तो बिल्कुल खाया ही नहीं जाएगा। और ये टाइम, ओ हो हो, इसी का तो मैं इंतज़ार कर रही थी। वाह क्या बने हमारे। देखिए दस मिनट के बाद इस तरह की गाढ़ी जो हमारी कंसिस्टेंसी है gravy की वो होनी चाहिए। ये देखिए बहुत मज़ेदार, बहुत ज़्यादा मैं आपको दिखा रही हूँ। ये हमारा प्लेटर हो गया है तैयार। ओहो, मेरे मुंह में तो अभी से पानी आ रहा है। ओहो, कैसे कंट्रोल करूं, सच में बहुत मज़ेदार है। ना मैं आपको बता नहीं पा रही हूँ और आपको भी I am sure आपको भी बहुत अच्छा लग रहा होगा पक्का। तो चलिए अब इसे खाते कैसे हैं ना वो भी मैं दिखाऊं। इसे छुरी कांटे की कोई ज़रूरत नहीं है। चावल के ऊपर थोड़ी सी इस तरह से gravy डाल दें और प्लेट में ही एक डाल दें fish के पीस और बस हरी मिर्चों के साथ इसे एंजॉय करना है। ये लीजिए अच्छी तरह से gravy मिलाई, fish मिलाया और एक बाइट आप एंजॉय करें। ओ हो हो हो, ज़बरदस्त। तो ये लीजिए तैयार है मेरी ILISH Mach soresodiye। आप भी बनाइए अपने फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ एंजॉय कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये मेरी डिश कैसी लगी। मैं आपको मिलती हूँ अगली किसी इंटरेस्टिंग रेसिपी में और तब तक के लिए bye bye, have a nice day.